नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र, मेरे YouTube channel civil engineering tech पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत सारे सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स और सिविल इंजीनियर को Beam और Girder एक सिमिलर स्ट्रक्चर ही लगता है। बहुत हद तक फंक्शनली दोनों सेम बिहेव करते हैं, पर दोनों के बीच में कुछ डिफरेंसेस हैं। तो इस वीडियो में हम Beam और Girder के बीच में सिक्स डिफरेंसेस के बारे में जानेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला डिफरेंस यह है, Beam स्ट्रक्चर का एक हॉरिजॉन्टल मेंबर होता है जिसे हम अपने स्ट्रक्चर में बहुत ही फ्रिक्वेंटली यूज करते हैं। वहीं Girder बहुत सारे छोटे-छोटे Beam को सपोर्ट करता है और यह भी हमारे स्ट्रक्चर का एक अहम हॉरिजॉन्टल मेंबर होता है। दूसरा डिफरेंस यह है कि beam mainly distributed load carry करता है, जैसे कि वॉल्स की लोड, फ्लोर की लोड और रूफ की लोड। वहीं पे girder mainly concentrated load carry करता है, जैसे कि Beam और कॉलम की वजह से आने वाली रिएक्शन लोड। तीसरा डिफरेंस यह है कि Beam मेनली रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स या फिर टॉल स्ट्रक्चर में यूज करते हैं। वहीं पे Girder को मेनली हम कॉमर्शियल प्रोजेक्ट्स या फिर ब्रिजेस और फ्लाईओवर में यूज करते हैं। चौथा डिफरेंस यह है कि beam mainly simply supported fixed beam और कैंटिलीवर Beam के रूप में यूज किया जाता है। वहीं girder मेनली आई Beam और बॉक्स शेप Girder में यूज करते हैं। पांचवा डिफरेंस यह है कि आप Beam को Girder तो नहीं कह सकते हो, पर जितने भी Girder हैं उसे आप Beam कह सकते हो। छठा और अंतिम डिफरेंस यह है कि Beam को कास्ट करते वक्त कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट्स की हमें खास ध्यान नहीं रखनी पड़ती है। वहीं Girder के केस में Girder को फैब्रिकेट करते वक्त हमें कुछ स्पेशल एफर्ट्स का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि plate sizing, erection, stability etcetera. अगर आपको यह पूरी वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।